विद्यार्थी मित्रो लिबर्टी एत्मा आप सोनु हार्दिक स्वागत। आजे आपने हाईकोट द्वरा आयो जीत बैलिफनी परिक्षा ना प्रश्णा पत्त्र विशे माहीती मिलवी शुम। मित्रो बैलिफनी परिक्षा गुजराती मां स्वागुन्नी परिक्षा छे अने छ टोपीक छे। सव प्रतम एना माणखा विशे थोड़ी माहीती मिलवी थ्रोण कलात अने स्वागुन्नू प्रश्ण बत्त्र दिस्क्रिप्तिव वर्णनात्मक। कोई पन परिक्षा जरे वर्णनात्मक होए तेरे इने माटे खास समझ, आयोजन अने खूर महावरानी जरूर पड़ती होए छे। अबे, सव प्रथम आ परिक्षा नूजे प्रश्ण पत्रोचे एना ट्वपिक नी हूँ आची वाद करू। एक, निवन लेखन, बे, पत्र लेखन, त्रण, एवाल लेखन, चार, गद्यार्थक दहान, पाँच, एक वाक्ये माँ उत्तरापो अने छ तूंक नाद। आम छ टोपिक पुल्मणी ने स्वगून अने त्रोण कलाक। मित्रो, सव प्रथम हूँ तमने पायानी वाद करू। वर्णनात्मक ज्यारे प्रस्णो लखवाना होए। त्यारे म कई बावत ध्यानमा राखवी जोईये। ज्यारे आपने भाषा सथे काम पार पाडवानू छे। तो आपना लखानमा अक्षरो सुंदर होवा जोईये। मरोडदार अक्षरो। मोतीना दाना जेवा अक्षरो। जाने के विणी लेवानू मन थाईतेवा अक्षरो। वाक्य ए शब्दनू बनेलू छे अने शब्दे अक्षरो ना बनेला छे। एतले जारे आपने लखान लखिये। त्यारे एक शब्द अने विजा शब्दे वच्छे योग्ये जग्या राखिये। एक शब्दना बदा अक्षरो सप्रमान लखिये औने मरूर्डार लखिये। सुन्दर अक्षरो एतलू अगत्यनू नथी। भाषा शुद्धी औने जोडिनीनी शुद्धी आ अत्यांत जरूरी छे। जोडिनीनी वदारे पड़ती अशुद्धी होए तो अर्थनो अनार्थ थाई जाए। हाँ, क्यांक जोडिनीनी अशुद्धी होए अने एना थी अर्थग्रहन मा क्याई मुश्कली न पड़ती होए। तो मने लागे छे के एनो बहु बांदो नहीं। पन अतिशा अशुद्धी ए आपने माँ टेक नकारात्मक वस्तु बनी जोशे। पछी विदामची जोडो योग्य उप्योग करवो जोई। त्यार पछी आपनुझे लखान छे एने फक्रामा विभाजित करवो जोई। योग्य फक्रापडेला होवा जोई। क्रम बद्ध लखान होव। जोई। एमा स्वच्छतानो पुरेपुरो आगर राखेलो होव। जोई। तुंक माँ आपनों लखान ए आपनी प्रतीकृती छे आपनी ओड़क छे। आप भाईय संदर्य जो सारू होई तो परिक्षक एना थी पन अभी भुद्धाई जाये छे। अने परिनामे पांच गोण सेलाई थी आपनी प्राप्त थायू शक्या छे। एटले कोई पन टोपिक माँ आ मेजे जनावी ए बाबतो अत्यांत जरूरी छे। अवे बैलिप ना प्रश्णपत्र नी वाद करी तो एमां सव प्रथम गद्यार्थ ग्रहन नी प्यलाउमुतमने समझापू। गद्यार्थ एक ध्यानमा राग जो। के प्रश्णपत्र मां एमने टोपिक आप्या छे। पण कया टोपिक ना केटला गूण ए दर्शावी नथी। एटले आपने एने विशे च्वक्कस कई शक्ता ना थी। वड़ी प्रश्णप नम्मर पांच अने छ एक वक्येमा जवाब आपो अने टुंक नात। एमां पन शू आवी शके। एमां पन आपने ए अंदाजीत एने माहिती लेवी पडशे। सौ प्रथम गद्यार्थ ग्रहन ने वाद करूँद। गद्यार्थ ग्रहने तले आपेला गद्या खंड पर आदारीत परश्णो ना युग्य जवाबो आपवा। आनुनाम गद्यार्थ ग्रहन। मित्रो, जरे गद्य खंड आपे होए, त्यारे एने सव प्रतम समझवा पड़े. समझवा मांटे एक वखत, बे वखत, त्रण वखत एनु वाचन करवू पड़े. अने जरे वाचन करीये त्यरे मातर वाच्वा खातर वाचन नती करवानू वाचननी साथे गध्य खंडने समझुआ ने पुरो प्रैत्न करवो पडे गद्याखनना वाचन पछी प्रश्नोने वाचवापडे, प्रश्नोने समझवापडे अने एना पछी, आ समझ केडवया पछी आपने गद्याखन्ड आजारीत प्रश्नो जेछे ए प्रस्णों ना उत्तरों गड्डिय खंड मां थी मिडवानों प्रहत्न करवो जोईए। ए माटे आपने मौलिक भाषा मां जवाबो आपवा ए अत्यांग जरूरी छे। हाँ, क्यांक चक्कत शब्द होए तो ए शब्दनों आपने उप्योग करी शकिये छे। गड्डिय खंड सारा मां सारा मार्क्स आ टोपिक मां वीशके। हूं तो एम कहिश के जो परिक्षक बराबर समझे होए तो पूरा मार्क्स मेरवीशके। आ एतलों सेलों टोपिक छे। मित्रों तमारा मां शक्ति पड़ेली छे। मात्रने मात्र शक्तिने उडखवानी छे। साची दिशामा एने उजागर करवानी छे। एतले जे राजेंद्र शाय एम कहिवी छे। पंड नी पेटी मां पारस छे पड़ेव। वावरी जाने ते बड़ भागियो। आ शरीर एपंड छे। एमां पारस मनी आत्मा शक्ति ये पारस मनी छे। इश्वर तरप्थी मने तमने बदाने सरखी आत्मा शक्ति मनेली छे। आपने प्रायत्न द्वारा, साची समज द्वारा, योग्या मार्गे दर्शन द्वारा आ शक्तिने उडखवाने अने योग्या मार्गे एनो आपने जोवप्योग करिये, तो आपने उन्नतीना शिखरो सर करी शक्ये छिए अने आपना लक्षने आपने सिद्ध करी शक्ये। अबे, तमानी समक्ष हूं, गद्य खण्डनों वाचन करूछूं। वाचन, ये मात्र वाचन नती, वाचननी साथे मारा मनमा और्थ ग्रहन मारे करवानूँछे। एरिते विराम चीन होने द्यानमा राखी अने मारे वाचन करूजूए। हूं वाचन करूछू। समाज मा जुदा जुदा वर्गना मानसोने ब्राम्मान, क्षत्रिय, वैश्य, अनिशुद्र दरेकने पोत पोतानी मानसिक विशिष्टता प्रमाने कारिय करवानू होए छे। सामन्य हितने लक्षमा राखी दरेक वर्ग पोतानू काम बजावे, त्यारे राज्यनू आदर्ष सफर्थ युगने। आ प्रजाराज्यना बडवान बंदारण थी प्रत्येक नागरीक मां पाण, सत्व, रजस अनिए तमस नो समतोल पने विकास थै शके। राष्ट्रहितने माटे दरेक नागरी के प्रहत्न करवो जोईये, एम प्लेटो मानता होवा थी, व्यक्ति गत हक अने स्वातंत्र नी एने उपेक्षा करी छे। एने विश्वासतो के साचो ग्णानी एनी व्यवस्ता, एवी व्यवस्ता गड़े के दरेक ने साची स्वतंत्रता भोगवानी मने। प्लेटो ना मत प्रमाने स्वतंत्रता एटले स्वेच्छा पुर्वक कारिय करवानी छूट नहीं, परन्थु उत्तमरीते कारिय करवानी शक्ति। राज्यमा दरेक व्यक्तिये पोत पोताना स्वभावने अनुकूलावे एवूज कारिय करवानूं छे। पोतानी खास कारिय शक्तिमा गुन्थावूं ए गुलामोंनी जुन्सरी नथी, परन्थु कारियनी स्वतंत्रता छे। मित्रो, एक वकद में वाचन करिय। अने तमेने अनुकूल न होय, तो बे वकद, त्रण वकद पन तमें वाचन करिय। वाचन, ए मात्र वाचन नथी, वाचनने साथे सर्जक ना जे विचारों छे, एने समझवानी तमारे कोशीश करवी जोईये। अवे, एनाउं प्रस्णों वाचन चूँछू। प्रस्णा एक, आदर्ष राजनों आदर्ष क्यारे सफर थयो गणाई। बे, प्रजाराज्यनु बंदारन केवू होवू जैये। त्रण, राष्ट्र प्रत्ति दरेक नागरिक ने सी फरत छे। चाल, प्लेटों ना मत मुझब, स्वतंत्रतानों सु अर्थ छे। पांच, गद्धिया खंडने योग्या शिर्षक आप हो। तो आप प्रश्णों बाच्या। तमने जितली जरूर होई ते प्रमाणे वाचन करया पछी, समझया पछी। हाँ, आमा कोक बखते एवू बनवानू। कि पहलों प्रश्णा होई, तो इन उत्तर सरुवात्माना न पाण होई। के कोकब होग बखते पहला प्रश्णाना उत्तर मध्यभागामा पन होई। यद़ि ग्रमा प्रश्णों पुछेला होई यह अउप मान խानी कोई जरूर्ण न थि। दाखला तरीके जू, आदर्ष राज नो आदर्ष क्यारे सफर थयो गणा है, तो एनो जवाब आपने आरिते आपी शक्ये, के सामान्य हितने लक्षम राखी दरेक पोता नू कर्तव ये बजावे, तेरे आदर्ष राज नो आदर्ष सफर थयो गणा है, बी जो, प्रजाय र आदर्ष राजनू मंदारन केवू हुँ जोईये, तेनो जवाब आपने आरिते शोधी शक्ये, के प्रजाराजनू मंदारन एवु मजबूत हुँ जोईये, के जेथी नागरीक नो समतोल भिकास थई शक्ये, त्राण, राष्टरट त्ये नागरीक नीशी फरत छे, तेनो जवाब आरी थे सोधी ने आपने लखी शक्ये के राष्ट्र तत्ते दरेक नागरीक ने ये फरत छे के नागरीके राष्ट्रहित ने प्रथम ध्यानमा लेवु जोईये चार, प्लेटोना मत मुझब स्वतंत्रता नो शू अर्थ छे तो एनो जवाब आरी थे आपने लखी शक्ये प्लेटोना मत मुझब स्वतंत्रता ये तले काम करवानी उत्तम रीत उत्तम शक्ति अने छले गद्य खंडने योग्य शिर्षकापो तो शिर्षक मा बदा नाम सब्दो येकज होवा जो ये ये जरूर नथी गद्य खंड जे मुख्य विचार पर रचायलो छे ये विचार ये गद्य खंडने शिर्षक बने शिर्षक तुमकू अने सफस्ट होवू जो ये कदाच दरेक परिक्षकना सब्दो जुदा होई पान गद्य खंडना केंद्रवर्थी विचार ने प्रस्तुत करता होई तो ये साचू शिर्षक गणी शकाई के जू आने मारे शिर्षक आपू होई तो आमा प्लेटो नी बात करी छे अने आदर्ष राजनी बात करी छे प्लेटो ना मत मुझब आदर्ष राज्य केवू होवू जोई है आ आनो मुख्य विचार छे तो आमा हुँ यें कही सकू एना शिर्षक तरीके प्लेटो नी आदर्ष राज्यनी विभावना अथ्वा संकल्पना आरिते उने शिर्षक आती शकू। अथ्वा प्लेतोने मते आदर्ष राज्य यह पन लखी शकाए। प्लेतो अने आदर्ष राज्य आ बया मुख्य आयना मुद्दाने सब्दों छे। एकले मित्रो गद्यार्थ ग्रहान ए तमारे मांटे अती शय सेलाई थी पूरा मार्क्स मेरवा मांटे नो अती सुंदर टोपिक छे। पण हाँ आमा एक बाबत ध्यानमा राखवी पड़े के तमारे खुब महावरो करवो पड़े। प्रैक्टीस मैक्स मैन परफेक्ट तो जेम जेम तमे महावरो करशो गणा गद्या खंडो अने एनो महावरो करशो ने समझवानो प्रहत्न करशो तो मने लागे छे। ते तमारी समस्वक्ती ए विकस्य अने तमे पूरा मार्क्स मेरवी सक्षो। अवे एक बिजा टोपिक नी आपने चर्चा करिये। निबंद लेखन, मित्रो, निबंद लेखन एकला निबंद लेखन माठे नहीं, परंतु वर्णना आत्मक कोई पन टोपिक होई, तो एने माठे पायानी बे बावतो नी जरूर छे। एक तो तमारू विशार भाचन, तमारू भाचन विशार होँ जोईये, आने कल्पना शक्ति, एनी साथे भाषानी सम्रुद्धी पन अत्यां जरूरी छे। योग्य शब्दो, वाक्यो, कल्पनावो, उदाहराणो, केवतो, रुडी प्रयोगो, संकल्पनावो, दुरुष्टान तो, आनी तमारी पासे जिटली सम्रुद्धी हशे। तेटलू उँँ मानूछु, तमे धारिव निशान पारपाडी शक्षो। अवे, वाक्यों नी सम्रुद्धी एक एक दिवसमना अभी शक्षे। ये बारपन थी, आ सूटेव केडवायेली होवी जोईये। छता, अजी कई निरास्थवानी जरून ना थी। तमारे माटे खुब समय छे। तमारे सारा सारा साहित्यकारोना निबंदो, जयमके डक्टर गुणवंशा, काका कालेलकर, भादर वालेश, मनिलाल नभूबाई देशाई, उमा शंकर जोशी, आनन शंकर बापूबाई दुरू, आम गुजराती साहित्यमा, सारा निबंदकारोनो तमे थोड़ो स्टडी करो, एनू अध्यान करो, तो मने लागे के तमारी दुरुष्टी खुली जोशे, अने तमारी कल्पना शक्ती उजागर थोशे, अने तोपिक ने तमे युग्यन आपी शक्षो, अवे, निबंद मां डारो के, चार निबंद आप्रमाने पुछाएला छे, आपने एच चार निबंदों लखू छु, एक, समु माध्यमों अने लोक घड़तर, बे, एक कारकुन्नी आप भी थी, त्राण, बर्निंग क्रेश्चन निएक अवे चर्चा करिये, आतंकवाद, वैश्विक स्वमश्या, अने, आजे, गुजरात, जेनो अनुभव करी रही चे, एपने एक बर्निंग प्रोब्लेम केवाई, ए एनो पन समावे करी शकाए, जड बचावो, जीवन बचावो, मित्रो, चार निबंदो मैं लख्या, अवे, परिक्षामा तमें निबंदो वाच्चो, मात्रवाची ने तर्थद निबं लख्वानी भूल न करता, चारे चार के जेल उच्छा होई थे, तेटला निबंदो वाच्वाना, दरेक निबंद विशे, तमारे मांसिक तैयारी करवानी, ए निबंद ने अनुरूप केवा केवा मुद्दा आवी शके, आ मुद्दा वो तमें केटला विचारी शकोँ छो, एनु क्याक छिल्ला पेज पर रफ पेज होई, तो एना पर टाचन करवू होई तो करी शकाई, अने आना पछेईज, निबंद लखवानी शरूवात करी शकाई, मित्लो, आ क्षित्र मां तेपन वर्ष्ति हूं काम करी रयोचू विद्यार्थी साथे, आत्मश्लागा नथी करतो, आयर सेकंडरी, क्वालेज, अने लिबर्टी, एटले, विद्यार्थी मानस्ने उं बराबर ओर्खूँछू, तमने एक सचोट दाखलो आपवा माते जे कवूँछूू। विद्यार्थी सु करे छे, के चान निबंदो वांच्या पूरो विच्यार करेवीना, गमेते एक निबान, आतंकवाद, वैस्विक समश्या, टाइटल लखी नाख्यू। अने लखवानी शरुवात करशे, एक बेफकरा लख्षे, अने पछी गाडी माथी प्याट्रोल खुटी जशे, पछी अटकी जशे, पछी एना मनमा कोई नवा मुद्दा आवता नाथी, अने पछी इसू करशे, मुझाई जशे, एने पर्षे वो छूट्षे, अने एना पर चोकडी मारी देशे, अने पछी नवा निवन्ने ए पसंद करशे, आरी ते लखवू बेलकूल खोटू छे, के आना थी समय नो दुरुवाय थयो, अवरी तमारी चाप खोटी पड़ी, तमारामा निर्णाई शक्ती नो अभाव छे, एपन नक्की थाई गयू, अने आवू नकरका, एक वाक्यत नोधी राखवा जेवू छे, साचा विशय नी पसंद गी, एटले पचास्ट का सफडता, निवन्न लेखन मा, तमें जो साचो विशय पूर्ण विचार करीने पसंद करयो, तो पचास्ट का सफडता मरी जाए, अवे, धारो के आज में निवन् पसंद करो छो, समु माध्यमों अने लोक गड़तर, तो मारू ध्यान हूँ एना परज केंदरीत करीश, हूँ जे रजुवात करीश, एक रमबध्य रजुवात करीश, तो समु माध्यमों अने लोक गड़तर ब्या शब्दों अगत्यना छे, तो आप ब्या शब्दों पर म मारू ध्यान कैंदृनिक करीश, तो सरुवात्म मारे समुमाध्यमो एक लेशू, एम सम्जावू पडे, समुमाध्यमो एत लेशू. पहले उखने झारिशू, विवीद समुमाध्यनी परिवाष अपिश, एना पछे विवीद समुमाध्यमो, विवीद समूमाध्यम हो तो पथी कया कया समूमाध्यम हो तो हाँ मारा नोलेज मथी मने खबर पड़ भी जोई है क्या समूमाध्यम तो हूँ आप्रमाने लखीश भवाई नाटक, रेडियो, टेप रेकोर्डर, टीवी चैनल, फिल्म, पथी आगर लखी नेचर चा करो शूब पर, अवे, आदा मुद्दा हूँ तार्वीश, तो पहला समूमाध्यम हो एकलेशू, तो एनी परिवाशा सफष्ट करवानों प्रहित्न करेशू, समूमाध्यम है येवूमाध्यम छे, के जे प्रजाना, विशार, भर्गने आवरी ले छे, एने सुलव छे, एने समूमाध्यम क्या आए? आवी परिवाशा माध्य अपछी, विविद समूमाध्यम हो, तो आजे समूमाध्यम हो में जे लख्या, एक-एक समूमाध्यम द्वारा आने विश्टूत चर्चा करीश, भवाई, तो उपेला भवाई नी वास करीश, आद दरेक मुद्दाने अवे हूँ विस्तारीश, आने योग्य फक्रापाडिश, प्राचिन समय माध्यम हो, प्रजाना मनोरंजनने शिक्षण माध्यम हो, गामे गाम, एक विश्ट जाती द्वारा रात्रे जुदावद्दा भवाई ना वेश, बजवाता, जे माधी लोखोने मनोरंजन पन प्राप्ता थतो, आने शिक्ष लोकोनी कूर दियो हो, खोटी मान्यता हो हो, कू विचारो हो, बवाई ना वेश्ट द्वारा एना पर कटाक्ष थता अने हस्ता हस्ता जेम एमाथी सारो बोध प्रजाने प्राप्ता थतो, तर आम विश्तार्थ एक एक फक्राम उचर्चा करीश, बवाई पछी नातकनी ब प्रजाने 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 दारित्पन नाटक होई, शेनी विजानन, सामाजिक नाटको पुपन होई, पैसो बोले छे, वडीलोना वाके, आम भिवित प्रकार्ना नाटको, अने ए जमानामा आ नाटको द्वारा प्रजार अने लोक गडतर नू प्रजाना चारित्र नू उत्तम काम थहेलू, जो के आजे नाटक नी दुनिया तरफ ओछू लक्षवा पाई छे, पण ए जमानामा नाटक के प्रबढ माध्यमतू, त्यार पची नाटक पची उँ रेडियो नी वाद करीश, रेडियो नी शोद ए अद्भूत शोद, गाममा एकने गे रेडियो होई, आजु बाजु लोक होई, रेडियो पर कार्यक्रमों पाण के वाद, विविद कार्यक्रमों, कुरुषी ने लगता कार्यक्रम होई, आरोग्य ने लगता होई, साहित्य ने लगता कार्यक्रम होई, सरकारी कार्यक्रम होई, एमा पाण विविद होई, वार्तालाप होई, रेडियो पर नाटक प अंतर यार विस्तालों मा आ रेडियो द्वारा एक मुट्टू काम थायेलू, अने आजे पन काम थाये देवी छे, दाखला तरीके रेडियो पर शक्राबाई, शानाबाई नामनो साजे एक वार्ताला पावतो, अने एमा शक्राबाई ने शानाबाई गाम्ठी बोली मा प्रजाना एक प्रश्णनी एवी रमुजी चर्चा करता, जेती लोकों ने मजापनावती, नभी माहिती प्राप्ता थाती, अने ए प्रजा माटे एक संस्कार गडतर नू पने काम थातू, तेरे रेडियो नी बात कर तेरे प्रेकोर्ड ये सिमित एन उपियोग छे, पर एपन एक मध्यम तरीके काम थाई सकेच, त्यार भची टिवी सिवी अलो, टिवी चैनलो, टिवी ने शोद थाई, अने मने लागे छे के भिज्णान ने आज एक शोद छे, एक आशिर भाद्रूप छे, आज ए टिवी पर सर्व सुलप साधन चे टिवी, आबाल वृद्ध बदाने टिवी ना कारियक्रमों पर जोवायामा, सामड़वायामा, मजा आवेच, अने एमा पाण केटली विवित्ता, टिवी पर जे कारियक्रमों प्रदर्शुित थार, तो एमा आपनने बुदकार मा पाण खबर छ सिर्यलों, जारे प्रसारित्थती हती, त्यारे जाने के आखा भारत मा कर्फियो नी स्थिती होय वो अनुबव थतो, लोको टिवी आगर बैसित गया होय, अने सामाजिक सिर्यलों पाण, तिवी परावती, समाजगर्तर नू मोटु काम थतो, सांस भी कभी बहु थी, जिव सामाजिक सिर्यलों पाण, प्रजा मयक प्रकार नू कामा नू भुई करेलू, फिल्म मनुरंजन्नी साथे लोक संसकार ना गरतर नू उत्तम काम करे फिल्म, सुंदर, सिष्ट, संसकारी फिल्मों, राष्ट्रिय फिल्मों पाण वारम वारावेच, तारे जमिन पर, त्री लगान, दूलका फूल, मधर इंडिया, आवी फिल्मों प्रजा माटे एक गडतर नू सुंदर काम करेलू छे, मनुरंजन्न तो खरूच, अने टीवी एकले देश ने दुनिया, एने जाने के आपना दिवान खाना मा बेसी ने, आपने आराम्थी निहारिये, एनु सस्तु आपने सुलब साधन, दुनिया ना कोई पान देश माँ क्याई होना रत होय, कुद्रती आपत्ती होय, तो तरताज आपने सचित्र एटीवी पर निहारिये शकिये छिये, टीवी नी एक गातक असरपन छे, नकारातमक असरपन छे, टीवी पर प्रसारित थती चैनलों, के फ पुर्य पुरू समझी शक्तू न थे, एमा एना द्वारा कित्वीक वखाते अयोग्य भाबतो, मा एमा थी ये लेया छे, एकले समाज पर एक थोड़ी नकारातमक असर छे, छतापन, टीवी ने अवगणी शकिये नहीं, टीवी ना होय, तो जाने के दुनिया ए सुमसाम ज आपनने लागे, त्यार पछी आ प्रमाने, फिल मने ए प्रमाने चर्चा करता करता कर, अजी एक मैं समु मध्यमों, तमारी आगर प्रस्तुत करूँ छू, पुस्तको, सामाईको, पुस्तकनी दुनिया, नेर निरावी दुनिया, कोई एम केशे, के आज तो इंटर्नेटनो जमानो, ज्ण्याने ने माही थी, इंटर्नेट वरा में मिर्वी शकिये छे, पान भला, मिर्वी शकाँ छो ए वात्मा कोई खोटू नथी, पान हात्मा पुस्तक होए, अने ना वाचननो जे आनन्द मले, ए इंटर्ने द्वारा आनन्द प्राप्त करी शकातो नथी, पुस्तक ए पुस्तक अच्छे, कोई ये साचुच कईउ छे, बुक्स आर माई नेवर फेलिंग फ्राइंज, पुस्तको अपना साचा मित्रोच, अने आपना एक साहित्यखार, अने चिन्तक, डॉक्टर गुणवन्च्या, एबने पुस्तको विशे साचुच कईउ छे, जे गर मां साड़ा पुस्तको न होए, त्या दिकरी आपवामा जोखम छे, पुस्तक नो महिमाय में प्रद्यर्शित करें छे, अने कलापी ने पन याद करो, कलापी ये पन कायु छे, बनी शकेतो जिविश हूं मात्र पुस्तको उथी, पुस्तको नी दुनिया निनिनारी दुनिया ना चिंतको साहित्यकारो, महानु भावो, सर्जको, अने येमना विचारो, येमनु ग्ण्यान, येमना अनु भावो, येमने मेरवेली माहिती, एक पुस्तक आकारे अपना हाथ मो होए, मने लागे छे के, आना थी, दुनिया मा बिजु कोई अध्भूत होई शक आने, पुस्तको नी संगत ए खरे खर मानस माटे एक रंगत बनी जाये छे, एटले, पुस्तक ना पची सामाईक नीपान चर्चा करी शकाए, तो मित्रो, एक निमनने केविन ते विस्तार वो, एनी में तमने तुमकी रूपरे खावा पी, आ विस्तार मा योग्या फकराप आडेला होवा जोईए, भाषा शुद्धी, जोडिने शुद्धी, दरेक विचारोने क्रम मा गोठवेला होईए, आ वदू ध्यान मा राखवानू, निबंध मा एनी शरुवात आकर्शक होवी जोईए, आम निबंध मा जोईए, तो मुख्यत्रण भाग होई, प्रारंब मद्यबाग अने समापन, प्रारंब मा एनी शरुवात आकर्शक होवी जोईए, जरूर पड़े, तो एने विचाईने अनुरूप, कोई कावियपंती होई, कोई केवत होई, कोई रुधी प्रयोग होई, कोई दृष्टान तो होई, एना थी पन तमे एनी शरुवात करी श मद्यबाग मा विचाईने अनुरूप, क्रमबद, जिदावदा मुद्दाओने विस्तार पुर्वक्चर छा, अने समापन मा समग्रा विचाईना सार रूपे छले जे लखिये, एने समापन के वाद, शरुवात केविरिजे कर्वी, आ तमारा वाचन परा दारिच्छे, द वसंत नो वैवव, अथवा वसंत वनमाने जनमा, आमोनी वन्त मरे लखवानो होए, तो एनी सरुवात हूं कोई कादियपंती द्वारा करी शकू, मने रुडो जुवा रुतुराज आवेव, मुकाम तेने वनमा जमावेव, एम गल्पत्रामनी पंती द्वारा पाने अथवा, मनोज खंडेरियानी पंती आवरती होए, यहमनी गजलनी, तो आरी दियो पान, मारे लखवा होए, तो मनोज खंडेरियानी गजलनी पंतीयो नी शरुवात करू, आ डार डार जाने के रस्ता वसंत ना, आ डार डार जाने के रस्ता वसंत ना, फूलो ये वीजू क नथी पगला वसंतना, आम शर्वाद करी शकू, आ तमारा नोलेज पर आधारीच छे, आरिते कोई पान निबंध लखवानो होए, तेरे निबंधे अनुलक्षी ने योग्या तमे मुद्धाओ विचारो, एने क्रम्मा गोठ्व, अने एरिते लखी शकू, हाँ, हवे सामन्य वात करीश, वदारे वात नहीं करू, आप विती, कारकुन्नी आप विती, क्या कोई पान आप विती होए, आप विती माटे विजो सब्द हैयावरार, चूठनी मा हारेला उमेदवारनी हैयावरार, एपान आप विती के वाए, बोले छे सब्द एपान आप विती, एक जिर जरन किलोबोले छे। इपन आ पविती के वाद। आ पविती लगता होई है तो आ बाबत ध्यानमा राखवे। आ पविती पहला पुरुष एक वचन मा लखवी जोई है। विशाई होय आपने बनी जवानू। एक जिर्ण किल्लो बोले छे, तो हुँ पोते किल्लो बनी जाईश। अने मारा संस्मर्णो, मारो बुद्कार, मारा आनू भवो, एनी विगत्वार चर्चा करीश। पान एक ध्यान महराखवानू, आप वीतिमा कदी मृत्यु बतावाई नहीं। किल्लो सरस बोलतो हुँ अने पची छल्ले क्या के वुँ लखी नाखे विद्यार थी के आरिते इद्धो थया, मारा कांगरा एवजा टुटी गया, अने एक दिवस मारू अवसान थयू, तो निबंध खोटो। निबंध मा कदी आप वीतिना निबंध मा कदी अवसान बतावी शकाई नहीं। जो तमारू अवसान थयू, तो पची आप बोल्यू कौन, आप भूत बोल्यू। एटले, आप वीतिनो निबंध पहला पुरु शेख वचरमा लखाई। एमा कदी मृत्यू बतावाई नहीं। अने विशैने अनुरुप रस्प्रद जिवन्त भार्षामा विविद अनुभवो सांक्री ने निबंध लखवो जोई। हाँ, तमारे प्रस्टापत्रमा उत्तरवहीमा चौकस स्पेस आतेली छे। यह स्पेस थी वधारे तमे उप्योग करी शक्षोने। तमने निबंध मा जितली स्पेस आती होई। यह मा थोड़ी जग्या बाकी रेतो बांदो नहीं। बार जे लखान लखो यह गुणवत्ता युक्त लखान होवो जोई। विशय ने अनुरूप लखान होवू जोई। अवे मरी बात अहीं पूर्ण करी अने विजा टोपिक ने चर्चा करू छू। एवाल ले खान। बित्रो, एवाल ले खान। आपन वदूमा वदू मार्क्स मेरवी शकाय एवो टोपिक छे। मात्रने मात्र एमा थोड़ी समझली जरूर छे। एवाल, कोने एवाल केवाई। तो एटलू कई शकेश। कि कोई पाण घटना, कोई पाण विशय, एवालनो विशय बनी शकेश। एवाल ले खान लगती वखाते। सामान्या थोड़ा सुचनो करू। एड़े ये ध्यानमा राखवाजे वाज। आ सुचनो थी, तमे शर्वांग संपूर्ण एवाल लखी शक्ष। कोई पन घटना के प्रसंग नू आबेहू ब्रणन करू। एणू नाम एवाल लेखन। शर्वात मां तुमकू स्पस्ट शिर्षक लखवू जोईए। शिर्षक नी नीचे स्थर अने तारीक नो उल्ले करूँ जोईए। धारों के रक्तदान शिवीर अंगे नो एवाल। आ विशे मारे वर्णन करूँ छे। तो शर्वात मां हों तुमकू स्पस्ट शिर्षक लखिश। रक्तदान। शिवीर अंगे नो एवाल। आ प्रमाने ताइटल हुँ दर्शाविश। अने दर्शाविया पच्छी अहीं हुँ लखिश स्थर। अने पच्छी लखिश तारीक। ताइटल ये तुमकू हुँ अने स्पस्ट हुँ जए। अने पच्छी जे स्थर्या गटना गटी हुए। ए स्थर अने तारीक। अवे एना पच्छी एवाल मा एवाल वेवस्तित लखवो जए। क्रम बद्ध लखवो जए। एवाल लखवामा महत्वनी बाबत रही जवीना जए। एकलुद नहीं। पान अती शयोक्ती पान नथवी जए। आब अगत्यनी बाबत छे। ततस्त एवाल होवो जए। पुर्वाग्रा मुक्त एवाल होवो जए। पोताना गमा अन गमा बाजुमा राखी ने एवाल लखोवो जए। एमा पन योग्य फकरा पड़वा जए। भाशा, शुद्ध, सोरर अने स्पष्टो होवी जए। वाचकने रस पड़े ए रिते एवाल लखोवो जए। लखान मा स्वच्चता जाडवी विरांचीनोनो योग्य उप्यो करवो जए। आ बाबतो ध्यान मों राखवा थी। तमे कोई पन विशय पर सारी रिते एवाल लखी शकोँछ। आजे वू तमने एक सुंदर सुचन करवा मागूँछू। जो तमारे एवाल मां तमे धारो तो एशी टका गुण प्राप्त करी शको। ए मांटे एक सुचन करू। ए सुचन नेनू अमली करन करशो। छापा मां तमे जे वांचो छापा मां घटनाओ आवेज। कोई पान छापू लेवानू। एमा धरोज जुदी जुदी घटनाओ शे। क्याक आग शे। क्याक अकसमात। क्याए लूंट। क्याए खून। क्याए मारा मारी। क्याए कोई नी जन्मजन्ती नी उजम्नी थाई होई। क्यां कोई दिननी उजम्नी थाई होई, क्यां कुद्रती आपत्ती आवी होई, क्यां कई उद्गाटन होई, कोई विशुष्ट दिननी उजम्नी होई, तो आ बद्दा विशे छापा मो एवाल आवेज। आज थी मित्रो छापाने तमारो साचो मित्र बनाव जो, परिणा में एवाल शू छे, ए तमने नी साची समझ मरी जो छे, जारे तमें एवाल लखो छो, त्यारे तमें पत्रकार छो, एम समझ जो, तमें पत्रकार छो, अने आवी घतना प्रसंद के बनाव बने लो छे, तो तमें त्या पहुची गया छो, अथवा तो विजा द्वारा एने साची एने सचोट माहिती प्राप्त थाई छे, अने माहितीनू आलेखन तमें करो छो, एनू नाम एवाल लेखन, अवे, एक विशाय आपी, अने तमने एना विशे, एमा केउ, केउ, लखी शकाए, एने उनू तमने वाद करिश, धारो के, एक पुस्तक मेडानू आयो जन थायेलू छे, अने ए पुस्तक मेडानी मुलाकात लिधी तमे, तो ये पण एवाल नो विशाय के भाई? मेल इदेली पुस्तक मेडानी मुलाकात. अवे, एवाल मा विशाय ने समझवो, अने विशाय प्रमाने वर्णेन करू, आ जगत्यनी बाबत छे, अवे, आ एवाल मा तेनो विशाय छे. तो एमा अब ये शब्दो मारे समझवा पडशे, पुस्तक मेडो, आने मुलाकात, मुलाकात मेली दी छे. तो एने विशे मारे मारी कल्पना शक्ती थी, शरुवात करवी पडशे, आ कल्पना नो विशाय छे. अने एवाल जे लखिये, ए एवी कल्पना हो है, के कल्पना एवाच्णार ने वास्तविक लागे. आने विशे मारे एवाल लखो हो है, तू में लखिश, के अम्दा वाद मा, गुच्राथ इनुवर्सिटी ना GMDC ग्राउंड पर, तारिक आ थी, तारिक आ सुधी, एमा तारिक बता भी पड़े, के तारिक एक थी, तारिक पांच, पुस्तक मेडो हो है, त्रन दिवस्तन हो ह हो है, कई एक दिवस मांचे पुस्तक मेडो ना होई शके, आ तारिक थी, आ तारिक सुधी, पुस्तक मेडानू आयर जम थायलू होतु, समाचार जाने पछी मेपन, पुस्तक मेडानी मुलाकत ली दी, आम मने पुस्तको खुब कमेज, पहला दिवसे उन गयो, त्यारे यह अपने याद राखू पड़े, उद्गाटन, कि आटलो बुटो पुस्तक मेडो जारे नू आयोजन करी होई, त्यारे एक साड़ा साहित्यकार ने बूलावी ने उद्गाटन करी होई, तो आपने लखू पड़े, कि आतारिके सभारना नव कलाके, पुस्तक मेरानू उ एवना जानीता साइत्यकाराने शिम्तक डॉक्टर श्री कुमार पार देशाई ना हस्ते थाईू। कुमार पार देशाई ये दीप प्रागेट्य करियू। अने पुस्तक मेरा नी समझापी पुस्तकोनू महत्वा बताविय। अने ये रिते पुस्तक मेरानू उद्गाटन थाय। पछी आपने कल्पना करवी पड़े। के पुस्तक मेरानू उद्गाटन थाय। तो पछी पुस्तक मेरामा शू होय। पुस्तक वना विवीद्य स्टोल होय। जिदा जिदा स्टोल होय। तो ए आपनी कल्पना थी आपने लखवानु छे के उद्गाटन समारं पुरुना थयो एना बच्छी विविदी स्टोल तो ए मैं दरेक स्टोल ने मुला करली दी तो एमा लिबर्टी प्रकाशन नो एक स्टोल अतो तेर बची आरार्शित्नी कम्पनी गुर्जर ग्रंधरतन कारियले नव सर्जान राजकोटनू प्रवीन प्रकार्शन आम जुदा जुदा प्रकार्शको ना विविदी स्टोल अता दरेक स्टोल मा बधी जुभाशाव मा बदाज विशयोना पुस्तको होता मारा जिवा अनेक पुस्तक प्यम्बियो होता दरेक पुस्तको जोता अने कितला खरितता आ मैं पान कितला पुस्तक प्रे में होवा थी मैं पान मारी रूची प्रमाने प्राण जानना पुस्तको खरी दिया त्यार पथी एक विवाग ये वो हतो कि जहां साहितिक प्रवृत्यों चालती होती तो एनू पान आपनी कल्पना शक्ती प्रमाने आपने लक्ष उपरे क का तिया एक दिवासे बक्तुव सपर्दानु आयोजन करेलू, ने गमतो पुष्तक जिदाउ सपर्दानु आयोजन तो आम तयापन चोथा दिवसे एक पतृरीय अभीन के शेरिनाटक द्वारा पुष्थाको ए मानवीना साचा मित्रों छे एनी समझ आम विवित कार्यक्रम हो त्या पनाता दरोज हूं मुलाकात लेतो अने छल्ला दिवसे मान मैं जारे व्यवस्थापक ने पूछियू त्यारे मिनेम कयू के लगभग त्री सजार मानसोय आब मिलानी मुलाकात लेती छे अने कूल मडी ने दोड लाग पुष्थकोनू वेशान थायू छे मित्रों पुष्थक ए मानसने माटे फ्रेंड फिलोसोफर एन गाइड छे पुष्थकोनी दुनिया निर निरारी छे पुष्थकोनी संगत करवा जेवी छे तो आरी थे एक विशाईने अनुरूप में बात करी अवे रक्तदान शिबीर होई रक्तदान शिबीर रक्तदान शिबीरनिँ आयोजान थे लू होई अने एनों यह वाल लखवानों होई तो मारे एक च्वक्र स्थोड होए के हिम्मतनगर के राजकोट तो ये मार तारीक आ तारीक ए रक्तदान शिवीर तो रक्तदान शिवीर नूँ आयोज़न करनार कोण होए ये पन लखू पड़े के इम्मतनगर आर्सेन साइन्स कोलेज अने इम्मतनगर नी लाइन्स क्लब अने अंदावाद नी रेड क्रोज सोसाईटी आ त्रन्ना संयुक्त उपक्र में रक्तदान शिवीर नूँ आयोज़न करवामोवेलू तो शरू आतमा कोलेज ना विद्यार्थी बाईबेनों एक अठवाडिया पेला आजु वाजु ना गामड़ाओमा रुब्रू मुलाकात अने पेंफ्लेज द्वारा आनो ख्याल लोकोने आपेलो अने रक्तदाताओ नो सारा प्रमाण मा लिष्ट बनावेलू नियत अभियो स्थाल तो कव़ियो ओनुषा शवाखंड होए एम आगा उती पुलम मिने पूर्ती उविवस्ता कोलेंगना स्वहेमस्यव कोई अथवा एंसेस ना स्वहेमस्यव कोई पूर्ती व्यवस्ता करेली श्वर्व आत्मा उठगाण है तो एनू उठगादन तो अपने आज शेर होए तो सामान्य दिदे ए नगरपाली का होए तो एना नगरपती एमने दीप प्रागट्य करी और उद्गाटन करी और रख्तदान नो महिमा इमने समझावे त्यार पछी बदा रख्तदाता हो ए रख्तदाता हो श्वयंशेवको ने दौक्टरों आजर अन लगबग 400 बोटल रख्त एक्ठू करी आम अपने लख्ये है रख्तदाताने चाब इसकितनी व्यवस्ता करेली सवार ना नव आगया थी साथ ना चार वागया सुधिया कार्यक्रम चाले चार वागया समापन कार्यक्रम होमा लाइंस क्लब ना प्रमूखे पूर्णा थयो आरिते रख्तदान शिवीर नोएवाल मैं तमने पेला वाद करी कोई पाण विशय ए आयवालनो विशय बनी शके छे मात्रने मात्र आपने विशयने अनुरूप विचारो क्रम्बद घोठववाना होई छे अवे तमारी समक्ष एक नवा टोपिक नी वाद करू पत्र लेखन मित्रो पत्र लेखन तो पत्रो जुदाल्दा प्रकार्णा होई मित्र कुटुम्बी जनो सगा सम्मंधियो अन्य वडीलो एमने पन पत्र लखी शगाए आ एक प्रकार्णों पत्र के वाए गया प्रकार्णों पत्र ए माँग्णी पत्र क्याए पत्रमामाग्णी के सम्मंधियो फर्यात करवाणी तो इन्य फर्यात पत्र पन काई शखाय। पण एनू माणखु बदामा एक सर्खु होए छे। आपने माणखानी पेला सामान्य तमने वाद करी दो। आपनों जे आ कागर छे। एनी जम्णी बाजु कोर्नर मा पत्र लखनारनू सर्नामु होव। जोईये। अवे अगत्यनी बाज। आ सर्नामु भास्तविक नहीं लखवानू, काल्पनिक लखवानू। ये साचु ना होए। नाम नहीं लखवान। बदू कल्पीत होए। लाखला करी के आई लखु तो सर्वात्मा आपने आपनों घर होए, बंगलो होए। तो येनो नम्मर होए, तो ये लखिये छी है। पथी बंगलानू नाम होए, ये पन केतलाक लखे छे। कृष्ण कूंच। पथी कई सोसाइथी मा आवेलो छे। ये पन लखिये छी आपने। त्यार पथी कया एरिया मा आवेलो छे। ये लखु पड़े। नवरंपूरा अने छल्ले अमदावाद पथी आपने छल्ले तारीक लखिये छी। पत्र कोई पन प्रकार नो पत्र हो है। तो ये मा आ कोर्नर मा आ प्रमाणे लखु जोईये। आ कलपी तो होई, साचु होई नहीं। अबे आ पुरू थाए। एना पथी धरक्याई सुधी पुरू थाई। तो एना पथी आपने संबोदन करिये छे। संबोदन, योग्या संबोदन मित्र में लगता होईये। तो प्रिय मित्र, पिताश्री में लगता होई। पुज्य पिताश्री, गुरु जी में लगता होई। आदर्णिया गुरु जी काका ने लगता होई। आदर्णिया काका नाना बाई बैनने लगता होई। तो चिदन जी भी एमकरी ने बाई अथवा बैन ये प्रमाने आँ संबोदन के वाई। संबोदन लखे आपछी शिष्टाचार सुचक, शिष्टाचार सुचक के लगता होई। ये ने अभीवादन के वाई। कि पिताश्री ने लखे पुज्य पिताश्री तो पछी आई। सादर प्रणाम आभीवादन करियु में, अभीवादन। सादर नमस्कार। अभीवादन करया पछी थोड़ी आउपचारिक बाबतो लखे पड़े। सीधा पत्र ना विशय पर ना अभू। आई थी आउपचारिक बाबतो लखे। मित्रने लखिव होई। आउपचारिक बाबतो प्रिय मित्र एम लखिव। पछी सादर प्रणाम। पछी हूँ कुशर छू। तू पाण कुशर होईश। एम आउपचारिक आमना थी तारा तरफती पत्र नथी। मने लागे छे के तू कोई काममा व्यस्त होशे। आउपचारिक बाबतो एना पछी प्यरेगराब पाडवानों अवे पत्रानों मुख्य विशय। अवे मुख्य विशय। दाखला तरीके पत्रानों शिर्षक एवू छे। के तमारा वर्गमा भनता गरीब विध्यार्थिने आर्थिक मदद करवा माटे तमारा पिताश्रीने विननती करतो पत्र लखो। तो अईव लखीष परंपुज्य पिताश्री पछी लखीष सादर प्रणाम पछी आउप्चारिक केटलिक बाबतों लखीष मारी परिक्षा हमनाज पूरी थाई गई छे। परिक्षामा सारो देखाव में करेलो छे। यह सामन्य बाबत लखी अने पजीबाचो फक्रो पाड़ीष अवे मूर विशय परावीष के तमारा भर्गमा गरीब विद्यार्थी छे, गरीब छेने ते जस्वी छे। यहने आर्थिक मदद करवानी छे। त्यारे हूं एवी रजुवात करीश पत्रनी भाषामा कदी ठपको ना होय। पत्रनी भाषा, बोल चालनी भाषा, टूंका टूंका वाक्यो नी भाषा, पत्रनी भाषामा आलंकारीक भाषा नी जरूर होती नथी। पत्रा एकले वात्चित सामे कोई मानस छे, अने नी जोडे हूं वात्चित करी देयो छू। एवी भाषा, स्वाबाविक भाषा, बोल चालनी भाषा, एकले पत्रनी भाषा। अवे, मैं जे बाद करी, पेला गरीब अने तेजस्वी विद्ध्यार्थी ने मदद करवानी। मुँ यह नी बाद करीश। पितास्री ने, उंकाईश के पितास्री, आम पन तमे उदार छो, जयां जरूर होय, त्यां तमे मदद करो छो। मरा वर्गमा एक विद्ध्यार्थी छे, अत्यांत गरीब छे, एना कुटुमनी परिष्टिती सारी ने थी, एना पिताने लकवो थायेवो छे, एनी माता छुटक मजूरी करे छे, नाना बाई बेन छे, ए आर्थिक संकडा बनने लिदे, अभ्यास छोडी दे एउँ लाग परन्तु, पिता जी, आजे तमारी आगरू सत्य रजू करूँछू, आ विद्ध्यार्थी गणीत विज्ञानने अंग्रे जीमा प्रभुत्व धरावेचू, एटलूद नाई, पन मने ए ए खुब मदद करेचू, एनी मददने लिदेज, आ विश्वयमां सारो देखाव क परी शक्ये हो छू, एटले, एक स्वार्थनी वाद करू, तो मारे माते पाण, आ विद्यार्थी बनतों होए जरूरी छे, अरे विजी मानव तानी वाद करू, तो एक मुझातो दिपक छे, एमा पेल पुर्वाथी जे प्रजवलित रहे, तो हूं मानू छू, के मानव ता पावना छो, तो वदारे नहीं, तणेख अजार रूपिया नी जरूर छे, तो मरिया वात ने ध्यान मा लई, अने त्रोण अजार रूपिया मूकल तमें सत्वरे व्यवस्ता कर छो, एवी आशास, पचि यहीं छल्ले, कोई पन पत्र होए, तो आपने समापन करिये छे, आ मथी पिताने पत्र लख्यों छे, तो आपनो, आज्ञ्यांकित पुत्र, अब का, जो नाम न थी लगता, क्या साचू नाम लगता न थी, क्या साचू सर्नाम लगता न थी, आरिते, कोई पाण, पत्र लख्यी शकाए, मागणी पत्र, धारो के तमरा विस्तार में कचलाना ढगला छे, तो यह अंगेनी मागणी, तो आपने संभोधन, अवे तमने खबर पड़ी गई, के शेर छे, तो संभोधन, तो अहीं संभोधन कोनू करीशू, एनो तमने अवे ख्यालावी गयो, के सामानी ते कमिश्नर ने आपने लखू पड़े, तो प्रती, माननिय मुनिसीपल कमिश्नर श्री, अमदावाद, मुनिसीपल कॉर्पोरेशन, दाना पीठ, अमदावाद, आ बदू आम पाचू लाइन मा होवू जोईए, आज ए उम बोलेओ, संभोधन एक सिधी रेखामा होवू जोईए, एना पथी, विशय, आ प्रमाने स्याज लखो जोईए, आहीं विशय, कट्रा नां, ढगला, दूर करवा बाबत, एम लखी, आने पाचू आहीं संभोधन करवू पड़े, माननिय, महो दैश्त्री, आने आहीं थे उमारी वाद रजू करीश, जै वारस जनाव वानुके एम उमारी वाद करीश, आने कट्रा ना ढगला केम ठया छे, वास्तविक वाद करीश, एमा कोई फरियात्यों छे, पन नम्रता होवी जोईए, एमा कोई धमकी नी भाषान्या होवी जोईए, याग राखो, कदी धमकी नहीं, आप साही बाबा पत्म केम ठगला छे, एनू सचोट वर्णान करीश, आने पकी साहीब ने विनेंती करीश, क्या साहीब, आप साहीब अपेक्षास, आपना सहकार्नी अपेक्षास, छल्ले, आपना सहकार्नी अपेक्षास, पचिया नीचे, लिखी तंग, आपनो विश्वासू, लिखी तंग, आप्रमाने मागणी होई, फरियाद होई, एपन एक प्रकार्नो पत्त्रा छे, त्यारे, आप्रमाने केविरिते पत्त्रों लखी शकाई, एना थोड़ा नवूना आपने जोया, फरि थी तमने याद देवड़ा होँछू, आज थी अखबारने तमारो मित्त बनावज्यो, अखबार मा विविद कोलमो आवे छे, समाचारतो खराच, घटना प्रसंग, ए एवाल लेखन माटे काम आवशे, मोटा मोटा लेखो जे आवे छे, ए एना विचारो तमारे अखबारने तमारा मित्रो बनावज्यो, अवे तमारी समक्ष, आपने निबननी वाद करी, एवाल नी वाद करी, कद्यार थलेखन नी वाद करी, आवदा टोपिक नी वाद करी, अवे बेटोपिक छे, एक वाक्य मां जवाब आपो, एक वाक्य मां उत्तर, अवे आए एक वाक्य मां उत्तर छे, वह बारी निते शक्यताओनी वाद करूँ छू, कान के सिलिबस मां कोई एवने स्पस्टता करी नथी, पान आमां आवू आवी शके, एक वाक्य मां उत्तर, तो एमां जीयस ना प्रस्णु आवी शके, अने जीयस मां करन्ट प्रोब्लेम सोय, पछे एमां भारत, गुजरात अने विश्व, इतियास, भुगोर, बंदारन, सामाजिक विग्नान, विग्नान अने टेक्नोलोजी, आव साहित्य, आव दावी शके, आव एक मारी द्रुष्टिये, कानके कोई अमने चोखवत नथी करी, इले मारी द्रुष्टिये तमने कऊँछू, कि आव बद्धू एमां आवी शके, एने, एने माटे पुष्कर वाचन होवु जोईए, अवे तमारी समक्ष मात्रने मात्र उदाहरान तरिके, साहित्यना केतला प्रस्णोनी उचर्चा करीश, एक वाक्यमा जवाब, दाखला तरिके, एक वाक्यमा उत्तराप, साहित्यने अनु लक्षिनेज कऊँछू, पान परिक्षामा तमारे बदाज विशयो नू ध्यान राखवानूने बदाज विशयो नी तैयारी करवी जोई प्रस्णोने वह है, मादे बाई नी डाइरी ना केतला भाग? मादे बाई नी डाइरी ना केतला भाग छे? कुल केतला भाग? तो मने खबर होवी जोई है, त्रेवीस भाग छे? आए, एनो जवाब छे, तो तमरे लखू पड़े, प्रस्णो ब्रहमारे, मादे बाई नी डाइरी ना कुल त्रेवीस भाग छे? अवे, बदा प्रस्णो नहीं लखूँ, आयो पन प्रस्णो, साहित्यनात प्रस्णो नी बात करूँ छूँ, प्रथम नर्शी मेता यवाड कोने मरेओ? प्रथम नर्शी मेता यवाड कोने मरेओ? तो जवाद मा लखूँ पड़े, राजेंद्रशा, तो तमारे म लखूँ पड़े प्रथम नर्शी मेता यवाड राजेंद्रशा ने मरेओ? आ प्रमाने, अवे लखिश नै, मात्र तम्ने वाची समड़ावूँ छूँ, जवेर चन मेगानी नी छेल्ली नवल खथा काई? जवाबकार चक्र, आंतराश्रिय मात्रु बाशा दिवस कयो, 11 फेबरु वारी, गुजरास साहित्य अकादमी ना हालना प्रमुक्षन विष् रुडी गुजराती वाणी राणी ना वकिल करीके कोण और खाय छे तलपत्राम। सरस्वती चंद्र महानवल कथा ना भाग बेनू शू नाम गुण सुंद्री नू कुटुम जार। पुर्मिला खंडकाव्यना कभी भुटाबकर श्रीमद राज चंद्रनू पुरु नाम राईचंद भाई रवजिवै मेता परब सामाइकना तंत्रिनू नामापो योगेश जोशी गुजराती साहित्य परिशद्ना हालना प्रमुक्ष शितांशु यसस चंद्र। हुकम मालिक कोनी कृती छे चिनू मोदी सितांशु यसस चंद्रनी कई कृती ने सरत्वती सन्मान प्राप्त थयू वखार। तेपनमो ग्न्यान पीठ एवर्ड कोने मलेो कृष्णा सोबती। दाड नवली का कोनी कृती छे जैंत खत्री। गजलना पेला सेवने सुक आये छे मतला। गुजराती भाषानी प्रथम जानपदी नवल कथा कई सुरत्तरा वेता पाणी। विचारोना व्रुंदावन्यमा कोलमना लेखक कौन छे दॉक्टर गुणवन शा। आतमने एक साहित्यना प्रश्णोनी में वाद करी। पान स्पष्टता न होवा थी। दरेक विशय ना आवा प्रश्णो निकरीश के इतियास भुगोर के बची सामाजीक विज्णान के विज्णान करन प्रोब्लेम्स मा आ बधीच बाबातोनु ध्यान राठू पड़े। अवे छल्ले एक छल्ली वाद करू टुंक नाद। टुंक नाद। तो आ टुंक नाद। पान साहित्यने अनू लक्षी नेज हुम वाद करीश के टुंक नाद मा घणिगे बाबातो आवी शके साहित्यकार होई, कोई सारा समर्श्यवक होई, विज्णानी होई, कोई करन प्रोब्लेम्स होई, दोकलां धिवाल। दोकलां विवाद विशे शु जानों छो, तो ये टुंक नाद बनी। गुजरात मा जर संचै अभियान विशे टुंक की माहिती आपो, तो ये पन टुंक नाद केवाई। अवे साहित्यनी वाद करू, तो छप्पा, तो येने विशे टुंक माहूं, आरी ते लखी शकू। चप्पा ए मध्यकाली काद्य प्रकार छे, चप्पामा छपंतियो होएछ। एमा प्रथम 4 पंतियो रोडा छंदमा होएछ अने बेपंतियो उल्लारा छंदमा होएछे। अखाये एना चप्पामा चोपाई छंद नो विनियो करेऊच। गुजराती साहित्यमा अखा अने शामर ना चप्पा वदू प्रचलीच्छे। एक मुरखने एवी तेव पत्थ रेतला फुजे देव तो आखानो चप्पो छे। चप्पामा सर्जक जेते जमाना निकूरुदियो, कूरिवाजो, पाखंडो आ बदा पर कटाक्ष करे छे, प्रकार्ष फेके छे। तो आरी ते एक टूंक नाद बनी शके सोनेट। तो सोनेट विश्वेपाण आरी ते लखी शकाय के सोनेट एई इटाली नो काविये प्रकार छे। गुजराती मां सव प्रतम सोनेट, बक ठाकोरे लखया। सोनेट मां चोध पंती हुआई छे। सोनेट तन प्रकार नाचे। प्यट्रार्क शाई सोनेट, तो प्यट्रार्क शाई सोनेट मां आँ छनेट छे। एम पंतीयोरू विभाजन हुआई छे। सेक्स्पिरियन शाई सोनेट तो एमां 4-4-4 और 2 एप्रमाने विचार नू वहन थायलू हुआज। अने त्री जो मिल्टोनिक सोनेट तो एम अनियमित प्रकार छे। गुजराती भाष्वामां बकठाकोर्न नू भणकारा एपेलू सोनेट गणा है। गुजराती साहित्यमां सारा सोनेट कारो तरीके। उमाशंकर जोशी, सुंद्रम, बकठाकोर्न, राजेंद्रश्या, उस्नास, चिनु, मोदी, निरंजन, भगत भगेरने। आ शिवाई पान गणा साहित्यकारोय सोनेट पर पोतानो हाथ अजमा भेलो छे। तो आ एक सोनेट विशनी में तुंक नाद कही। ए रिते हाईकू विशनी पान तुंक नाद होई शकाए। हाईकू तो ए जापान नो कादिय प्रकार छे। सत्तर अक्षर अने त्रन लिटी। एटले हाईकू ने सत्तरी पान कहवाई छे। आनू कादिय पान कहवाई छे। प्रकृती, स्वंदर्य, पशू, पक्षी, रूक्ष, पर्वत, सुरिय, चंद्र ए हाईकू नो विशय बने छे। हाईकू मा एक शब्द द्वारा सर्जात संदर सब्द चित्र रजू करे छे। गुजराती भाष्रामा जिनाभाई ये सुंदर हाईकू लखेलाच। येमनो प्रसिद्य संग्र छे। सोनेरी चांट आने रूपेरी सुरज। मित्रो, आ एक कलाकना समाईमा बैलिपना प्रश्णपत्र हैंगे। एक तुंकी समालोचना तमारी आगर में प्रस्तूत करी। आ माटे वदारे माँ वदारे महावरो अने वधू समाज अने वधू वाचन एनी जरूर छे। खुब वाचन करवा थी ने महावरो करवा थी। वदारे मार्क्स मेर भी शको छो। अने फरिथी चल्ले आप सव दर्षक मित्रों ने लिबर्टी एप तरत्ती अभिनन्नन पाठ्वोचु अने तमारू धे शिद्ध थाए एव इश्वर्तमने शक्ति अने बुद्धी आपे। अन्ते एक 22 द्वारा मरी वाद पूरी करूछू। बस येटली समझ मने परवर दिगार दे, सूख जारे ज्या मडे, त्या बधाना विचार दे, शुभमस्तु। नमस्कार। झाल